तो आज की video के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास यहाँ पे ये यूएसबी कार्ड है और आज की video के अंदर मैं आपको इसी कार्ड के बारे में full detail से बताने वाला हूँ कि इस कार्ड को हम क्यों और कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे हमें इस कार्ड के कनेक्शन करने होते हैं, मार्केट में ये कार्ड कितने रुपए का मिलता है, सब कुछ जानकारी मैं आज की video के अंदर आपको full detail से देने वाला हूं। तो video को बिल्कुल आप ध्यान से और शुरू से एंड तक देखें, तभी आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आएगा। और video को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि भाई अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करें, अदरवाइज video को डिसलाइक करें। चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय ना गवाते हुए video कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जब हम मार्केट से इस टाइप का कार्ड खरीद के लाते हैं तो इसके साथ में और कौन-कौन सी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे देखिए, मैं इस बॉक्स को खोल रहा हूँ और इस बॉक्स को खोलने के बाद देखिए ये हमारी कुछ वायर हैं जो कि इसके साथ में ही यूज होती है कार्ड के साथ में। और उसके बाद यहाँ पे हमारा एक रिमोट है और उसके बाद में हमारा एक मेन कार्ड है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये हमारा कार्ड दिखाई देता है। आप पीछे से देख सकते हो कि यहाँ पे आईसी वगैरह और काफ़ी सारे छोटे-छोटे कंपोनेंट्स लगे हुए हैं और इस साइड से भी आप देख सकते हो जहाँ से हमें वायर के कनेक्शन इसके करने हैं। और सामने से कार्ड हमारा कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अब ये जो कार्ड है ये मेरे पास ब्लूटूथ वाला है, यहाँ पे आप सिंबल भी देख सकते हो ब्लूटूथ का। ऐसा ही सेम डिजाइन का कार्ड बिना ब्लूटूथ वाला भी आता है, सब कुछ सेम रहेगा, सिर्फ उस कार्ड के अंदर ब्लूटूथ का ऑप्शन नहीं होता है। तो ये हमारे पास ब्लूटूथ वाला है। अब इस कार्ड को ना आप कई जगह पे यूज कर सकते हो। जैसे कि आपको पता है कि पहले के टाइम पे जो हमारे होम थिएटर या बूफर वगैरह आते थे उसके अंदर सिर्फ या तो हम लैपटॉप या फिर मोबाइल के साथ में पिन लगा के उसे गाने वगैरह प्ले कर सकते थे। तो लेकिन आजकल के जितने भी बूफर या होम थिएटर आ रहे हैं उसके अंदर ब्लूटूथ वाला सिस्टम पहले से ही लगा लगाया आता है। लेकिन अगर आपके पास पुराने वाला होम थिएटर है जो पहले के टाइम पे चलता था तो उसके अंदर आप इस कार्ड को लगा के अपने पुराने होम थिएटर को ब्लूटूथ होम थिएटर में कन्वर्ट कर सकते हो। तो अभी फिलहाल मेरे पास ऐसा कोई होम थिएटर तो है नहीं, कभी आएगा मेरे पास तो मैं उसके अंदर भी इस कार्ड को लगा के आपको दिखा दूंगा। फिलहाल आज हम इस कार्ड की मदद से एक ब्लूटूथ स्पीकर तैयार करने वाले हैं। तो देखिए इस कार्ड के साथ में क्या होता है कि यहाँ पे इस कार्ड के साथ में हमें ये audio मॉड्यूल आईसी भी यूज करनी होती है। इसको audio module बोला जाता है, कहीं कहीं पे ऑडियो एम्पलीफायर भी बोला जाता है। तो ये छोटा सा सर्किट भी हमें इसके साथ में लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप इस सर्किट को इसके साथ में नहीं लगाओगे तब तक यहाँ पे आपको साउंड नहीं मिलेगी। तो इसका भी यूज हमें इसके साथ में करना है और दोनों के कनेक्शन करने के बाद ही यहाँ पे हमें साउंड देखने को मिलेगी। तो यहीं पे काफी सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि इसके अंदर वो कनेक्शन कर लेते हैं तो इसके अंदर उनको प्रॉब्लम आती है, और इसके अंदर कनेक्शन कर लेते हैं तो इसके अंदर उनको प्रॉब्लम आती है। तो बिल्कुल ध्यान से देखना, डायग्राम के थ्रू सब कुछ मैं अच्छे से बताऊंगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले ना मैं इस कार्ड के अंदर का जो डायग्राम है वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि किस तरीके से इस कार्ड के अंदर होता है, और इस डायग्राम को देख के आप बड़े ही आराम से कनेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या है कि मेरे पास इस तरीके का ये कार्ड है।
इस तरीके का मैं, देखो मेरी ड्राइंग तो इतनी अच्छी है नहीं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा आपको समझाने की, क्योंकि बचपन में मैं राइटिंग के लिए बहुत ही मार खाया करता, मेरी राइटिंग बहुत ही ज़्यादा गंदी है। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि इस कार्ड के अंदर जो हमें कनेक्शन करने है, यहाँ पे ये क्लिप वाला पॉइंट बना हुआ है, यहीं पे हमें वायर जोड़नी है, इसके साथ में वायर भी हमें मिली हुई है। अब कौन सी वायर किस काम आती है वो भी मैं आपको साथ ही साथ दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए दो पॉइंट है हमारे पास, एक के पॉइंट के अंदर कितनी टोटल चार पिन है, एक दो तीन चार, और एक पॉइंट है जिसके अंदर सिर्फ हमारे दो पिन है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम ये पॉइंट भी बना लेते हैं, ये हमारे दो पॉइंट हो गए। अब यहाँ पे क्या है, एक दो तीन चार, और इसके अंदर हमारे दो पिने हैं। तो यहाँ पे क्या है, इस कार्ड के अंदर क्या है कि इसके साथ में ये वायर आती है। तो देखिए ये वायर आती है इसके साथ में। तो इसके अंदर क्या होता है कि ये जो रेड वाली वायर होती है ये हमारी एफएम एंटीना की वायर होती है, ठीक है। जो भी इसके अंदर एफएम का सिस्टम दे रखा है उसके एंटीना वाली वायर होती है, और इसका कलर भी अलग है, तो आप इसे बड़े आराम से पहचान सकते हो। अब बच गई हमारे पास यहाँ पे तीन वायर। अब तीन वायर के अंदर क्या है कि ये जो हमारी बीच वाली वायर होती है, इस तरीके से अगर आप ध्यान से देखोगे, ये जो बीच वाली हमारी वायर है, तो ये बीच वाली वायर होती है हमारी जी, जिसको हम ग्राउंड बोलते हैं, ये ग्राउंड वायर होती है बीच वाली। और ये जो एक वायर होगी हमारी, एक लेफ्ट की होगी और एक हमारी राइट की होगी है, ठीक है। इसके अंदर सब कुछ लिखा होता है, वो भी मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा, पहले इस तरीके से हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि हमारी एक वायर जो इस साइड की वायर है, ये हमारी किस चीज़ की होगी, ये होगी हमारी एंटीना की, रेड कलर की ये वायर है, इसको हम एफएम वाली लिख देते हैं, ठीक है, एफएम। तो ये हमारी एफएम की होगी। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो बीच वाली वायर है ये किस चीज़ की है, ये होगी हमारी जी, ठीक है, ये ग्राउंड, ये लिखा होता है इस कार्ड के अंदर ही। और एक वायर ये होगी, ये हमारा आर हो गया, और ये हमारा एल हो गया, ठीक है, ये हमारा एल हो गया। और उसके बाद इसी तरीके से यहाँ पे दो पॉइंट है, तो इसके अंदर क्या होता है कि एक वायर हमारी प्लस की होती है, एक माइनस की होती है, ये हमारी मेन सप्लाई के लिए होती है। तो इसके अंदर भी हमारी एक वायर होगी, मान लो माइनस की होगी एक वायर, और दूसरी वायर हमारी हो गई प्लस की। अब इसके अंदर हम वोल्टेज कितनी दे सकते हैं, चार वोल्टेज से लेके हम पांच वोल्टेज तक इसको दे सकते हैं, चार से पांच वोल्टेज के बीच में हमें देना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था कि एक हमारे पास audio मॉड्यूल है, इसके अंदर भी वही सिस्टम है। इसके अंदर पहले मैं जूम करके आपको दिखा दूं अच्छे से कौन। इसके अंदर भी देखिए यहाँ पे तीन पॉइंट दे रखे हैं, एक पॉइंट पे एल लिखा हुआ है और बीच वाले पॉइंट पे यहाँ पे टी लिखा हुआ है और उसके अंदर जी लिखा हुआ है। तो टी और जी का मतलब एक ही होता है और एक साइड हमारा आर लिखा हुआ है। और यहाँ पे देखिए फाइव वोल्ट लिखा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस हो गया, ये माइनस हो गया। और यहाँ पे देखिए आर लिखा हुआ है और यहाँ पे एल लिखा हुआ है। तो आर में यानी इस वाले सर्किट के अंदर हम दो स्पीकर जोड़ सकते हैं, तो एक स्पीकर यहाँ पे जोड़ सकते हैं, एक यहाँ पे जोड़ सकते हैं। तो इसका भी मैं एक बार ऐसे ही एक बार पॉइंट बना लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए ऐसे ही मैंने पॉइंट बना लिया है। अब इसके अंदर देखिए कनेक्शन कैसे करने हैं। यहाँ पे क्या है कि ये मैंने थोड़ी सी गलती कर दी, यहाँ पे ये वाला हमारा पॉइंट एल है और ये वाला हमारा आर है, ठीक है।
ये हमारा आर रहेगा। तो यहाँ पे देखिए अब हमें इसके साथ में कनेक्शन करने हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर हमारा एल दे रखा है, जी दे रखा है और आर दे रखा है। तो इसके अंदर भी वही है, इसके अंदर ये जो जी है इसकी जगह पे टी लिखा हुआ है इसके अंदर। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो हमारा एल वाला पॉइंट है, एल वाले पॉइंट को हम इस कार्ड के जो हमारा एल वाला पॉइंट है इसके साथ में इस तरीके से एक वायर लेंगे और इस तरीके से जोड़ देंगे। उसके बाद ये जो जी है और यहाँ पे जो टी लिखा हुआ है इसको भी हम एक वायर लेंगे और इस तरीके से यहाँ से जी के साथ में कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एल लिखा हुआ है तो एल को भी हम क्या करेंगे, सॉरी आर लिखा हुआ है तो आर को हम क्या करेंगे, इस तरीके से लेंगे एक वायर और यहाँ से इस आर के साथ में जोड़ देंगे। तो यहाँ पे इसका कनेक्शन हो गया। अब यहाँ पे क्या है कि दो पॉइंट हमारे हैं प्लस माइनस के और यहाँ पे भी प्लस माइनस के हमारे पॉइंट बचे हुए हैं। यहाँ पे भी आपको प्लस माइनस देख के लगना है। ये जो हमारी प्लस वाली वायर है इस प्लस को हम इस सर्किट के प्लस के साथ में लगा देंगे इस तरीके से, और ये जो माइनस वाली वायर है इसको हम इस सर्किट के माइनस के साथ में जोड़ देंगे। इस तरीके से एक एक वायर लेके हमें जोड़ना है। उसके बाद यहाँ पे दो पॉइंट बच गए और यहाँ पे दो पॉइंट बच गए। तो यहाँ पे क्या है कि हम दो स्पीकर इस सर्किट के साथ में लगा सकते हैं। तो दो स्पीकर हम मान लेते हैं ये है हमारे। अब दोनों स्पीकर के अंदर एक वायर होती है, एक वायर इसके साथ में और एक वायर इसके साथ में, और यहाँ पे भी एक वायर इसके साथ में। तो इस तरीके से ये हमारे कनेक्शन यहाँ पे पूरे हो गए हैं। और उसके बाद फिर यहाँ पे हमें क्या करना है, एक बैटरी लेनी है, कोई भी पाँच वोल्टेज की या चार वोल्टेज की आप बैटरी ले सकते हो। बैटरी के अंदर भी हमारा प्लस माइनस होता है, सॉरी ये माइनस हो गया। तो यहाँ पे क्या है कि ये माइनस वाली वायर को हम यहाँ पे जोड़ देंगे और प्लस वाली को हम यहाँ पे जोड़ देंगे। तो इस तरीके से ये हमारा जो सर्किट है कंप्लीट हो गया है और आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये सर्किट हमारा बना है। अब इसी तरीके से हम इसके अंदर भी कनेक्शन करेंगे। तो चलिए अब इसके अंदर हम प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि इसके साथ में ये वायर मिली है और इस वायर को देखिए इस वाले पॉइंट में लगाएंगे। तो इसके अंदर लगाने से पहले आपको ये भी देख लेना है, देखिए यहाँ पे कट है और यहाँ पे भी कट दे रखा है। तो इसको हम इस तरीके से डालेंगे। इस तरीके से डालने के बाद आपको प्रेस कर देना है। ये देखिए बड़े अच्छे तरीके से यहाँ पे लग गया है। और उसके बाद ये जो दूसरी वायर आई है इसके अंदर भी वही सिस्टम है, इसको भी हम इसी तरीके से लगाएंगे और ऐसे प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे ये बड़े आराम से लग गई, इसके अंदर हमें सोल्डरिंग करने की कोई भी जरूरत नहीं है। इसका कनेक्शन हमें इसके अंदर करना है, ये जो हमारी ऑडियो आईसी है। अब इसके अंदर मैंने आपको क्या बताया था कि जैसे इसके अंदर क्या है कि एक रेड रंग की वायर है तो ये तो हमारी एफएम एंटीना की होगी, इसको हमें वैसे छोड़ देना है। इसके अंदर हमें कनेक्शन करने हैं। तो इसके अंदर मैंने आपको क्या बताया था कि ये जो बीच वाली वायर है हमारी, ये हमारी होगी ग्राउंड की, यानी इसको हम जी बोलते हैं, और ये होगी हमारी लेफ्ट और ये होगी राइट। तो इसके अंदर क्या है, ये वायर हमारी यहाँ पे जोड़नी है, इस सर्किट के अंदर तीन पॉइंट है। तो ये जो टी वाला पॉइंट है ये जी वाला ही पॉइंट है, तो जी वाली वायर को यानी बीच वाली वायर को टी पे जोड़ेंगे और लेफ्ट राइट वाली वायर को उसी हिसाब से हम जोड़ देंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल आसान है इसको जोड़ना। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको यहाँ पे जोड़ देता हूँ, उसके बाद आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने तीनों वायर को जोड़ दिया है। थोड़ा सा मैं आपको नज़दीक से दिखाना चाहूँगा।
ये आप देख सकते हो बिल्कुल नज़दीक से इस तरीके से मैंने वायर को जोड़ा है और आपको भी इसी तरीके से वायर को जोड़ना है। तो यहाँ पे मैंने इस वायर को जोड़ लिया। अब उसके बाद देखिए यहाँ से हमारी ये वाली वायर आ रही है, थोड़ा सा जूम को कम कर लूँ, ये वाली हमारी वायर है और ये हमारी कौन सी वायर है, मेन सप्लाई वाली वायर। यहाँ से हम इसको सप्लाई देंगे तो इसके अंदर हमारी एक वायर प्लस की है, एक वायर माइनस की है। तो इसको आप इस तरीके से पहचान सकते हो। इस वायर के अंदर देखिए एक वायर के अंदर आपको रेड लाइन दिखाई देगी और एक वायर हमारी दूसरी है, ये व्हाइट कलर की है। तो इस तरीके से आपको प्लस माइनस को देखना है और इसके अंदर आप गलती से उल्टी वायर मत जोड़ देना, नहीं तो फिर भैया ये पूरा का पूरा सर्किट हमारा खराब हो सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे हम प्लस और माइनस को देखते हुए इस तरीके से वायर को जोड़ देंगे। अगर यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इस तरीके से पीछे भी देख सकते हो। ये देखिए यहाँ पे जीएनडी लिखा हुआ है, जीएनडी का मतलब ये माइनस की वायर है और यहाँ पे फाइव वोल्ट लिख रखा है, इसका मतलब ये प्लस की है। तो इस तरीके से भी आप पहचान सकते हो। तो यानी कुल मिला के आपको सही वायर देखनी है, प्लस माइनस को बिल्कुल अच्छे तरीके से देख के लगाना है। अब इस सर्किट के अंदर भी देखिए, यहाँ पे देखिए फाइव वोल्ट लिखा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस और माइनस है, तो यहाँ पे हम प्लस और माइनस वाली वायर को भी इसी तरीके से जोड़ देते हैं देख के अच्छे तरीके से। तो, तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस प्लस माइनस वाली वायर को भी लगा लिया है और आप देख सकते हो कि कितनी आसानी के साथ में यहाँ पे हमारे कनेक्शन हो गए। बस आपको जानकारी हो तो इसमें कनेक्शन करने में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हमारे सारे कनेक्शन हो चुके हैं। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए आर और एल वाले पॉइंट बच रहे हैं, यहाँ पे हमें स्पीकर की वायर को जोड़ना होता है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये छोटे छोटे स्पीकर हैं। अब इसके अंदर ना मुझसे काफी सारे लोग कमेंट करके ये पूछते हैं कि सर हम इस सर्किट के साथ में, इस मॉड्यूल के साथ में कितने वाट तक के स्पीकर लगा सकते हैं। देखो अगर हम सर्किट के हिसाब से बात करें तो यहाँ पे हम पाँच पाँच वाट के दो स्पीकर लगा सकते हैं। अब कुछ लोग मुझसे कमेंट करके ये भी पूछते हैं कि सर क्या इसके साथ में हम आठ वाट या बारह वाट का स्पीकर लगाएँ तो काम करेगा कि नहीं करेगा। तो भाई इस चीज़ को मैं भी अभी क्लियर नहीं कर पाया हूँ क्योंकि मेरे पास आठ और बारह वाट का कोई स्पीकर है ही नहीं। तो अगर आपने कभी इसके साथ में सात आठ वाट या बारह वाट या दस वाट का कोई भी स्पीकर लगा के चलाया है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना ताकि मैं और भाइयों को भी जानकारी दे पाऊँ। तो यहाँ पे फिलहाल अभी तो नहीं है, तो जो स्पीकर है मैं उसी को लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास दो स्पीकर हैं, तो इनको भी मैं फटाफट यहाँ पे जोड़ देता हूँ। तो इन्हीं दो पॉइंट पे हमें जोड़ना है, तो मैं फटाफट इसको जोड़ लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने स्पीकर वाली वायर को भी जोड़ दिया है और आप देख सकते हो भाई इस सर्किट के अंदर हमने दोनों स्पीकर की वायर को जोड़ लिया है। तो यहाँ पे इतना काम तो हमारा हो चुका है। अब यहाँ पे बात आती है इस सर्किट को सप्लाई देने की। तो यहाँ पे ये जो सर्किट होता है इसके ऊपर आपको देखिए फाइव वी लिखा मिल जाएगा। तो ये जो सर्किट है हमारा पांच वोल्टेज की सप्लाई पे काम करता है, लेकिन अगर आप इसे चार वोल्टेज की भी सप्लाई दोगे तब भी ये बहुत ही अच्छे तरीके से काम करेगा। तो इस तरीके की जो चार वोल्टेज की बैटरी है इस सर्किट के साथ में आप यूज कर सकते हो, बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। लेकिन आपको इस टाइप की जो लिथियम आयन बैटरी आती है इसका यूज नहीं करना, क्योंकि ये जो बैटरी होती है ये बैटरी हमारी 3.7 वोल्टेज की होती है, तो इसलिए अगर इतनी कम वोल्टेज पे आप इसे चलाओगे तो सर्किट तो हमारा काम करेगा, लेकिन वहां पे आपको इतनी अच्छी साउंड क्वालिटी देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको इस टाइप की बैटरी यूज नहीं करनी है, आपको इस टाइप की चार वोल्टेज की कोई भी बैटरी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया। अगर आपके पास बैटरी नहीं है तो आप इस तरीके का जो हमारा चार्जर होता है एंड्रॉयड या कीपैड का, तो इस चार्जर का भी यूज कर सकते हो। इस चार्जर में क्या होता है कि ये जो चार्जर की पिनें होती है हमारी बहुत जल्दी खराब हो जाती हैं दो चार महीने में, तो वहां पे इस टाइप के जो बेकार चार्जर हैं आप उसकी सप्लाई से भी इसे डायरेक्ट उस बिजली से चला सकते हो। यानी आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ पे जो हमारी प्लस माइनस वाली वायर यहाँ पे जुड़ेगी, यहाँ पे इसको डायरेक्ट जोड़ देना है और इसको सप्लाई दे देने है। उसके साथ में भी ये सर्किट हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से काम करेगा। तो ये आपकी मर्जी है, अगर आप बैटरी नहीं लगाना चाहते तो इस टाइप का चार्जर लगा सकते हो और नहीं तो इस टाइप की बैटरी लगा सकते हो। तो यहाँ पे देखिए बैटरी लगाने में तो कुछ भी नहीं है, यहाँ पे प्लस माइनस की वायर को डायरेक्ट आपको इस पे जोड़ देना है। अब काफी सारे लोगों को प्रॉब्लम ये आएगी कि भाई बैटरी लगा दी मान लो हमने, ये चल भी पड़ा, लेकिन इस बैटरी को हम चार्ज कैसे करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसी बैटरी को चार्ज करने का आपको तरीका बताऊंगा। तो इस बैटरी को चार्ज करने के लिए एक तो मार्केट में इस टाइप का ये चार्जिंग सर्किट आता है, इसे आप लगा सकते हो। अगर आपको मार्केट में नहीं मिलता तो आप क्या कर सकते हो, ये सस्ता वाला जुगाड़ अपना सकते हो। देखिए इस टाइप की चीजें मार्केट में आपको ये सारी चीजें दस से बारह रुपए के अंदर मिल जाएंगी और आप इसकी मदद से एक चार्जिंग सर्किट बना सकते हो और अपनी बैटरी को भी चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले एक चार्जिंग सर्किट बना लेते हैं। इस कनेक्टर को हम यहाँ पे लगाएंगे। अब ये कनेक्टर ना आप अपनी मर्जी के हिसाब से ले सकते हो, चाहे आप चौड़ी पिन का लो या पतली पिन का लो। मैं यहाँ पे पतली पिन का ले रहा हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो हमारा पतली पिन का कनेक्टर है इसको यहाँ पे चिपका लेना है फेविक्विक से। हम इसी के अंदर लगा रहे हैं क्योंकि हमारे पास अभी कोई बॉडी वगैरह तो है नहीं। तो यहाँ पे हम इस सर्किट को इस तरीके से पहले इस पिन को चिपका लेते हैं फेविक्विक से। उसके बाद फिर ये जो हमारी एलईडी और रेजिस्टेंट डायोड है इसको कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं इसको चिपका लेता हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने फेविक्विक से इस कनेक्टर को चिपका लिया है और आप देख सकते हो बिल्कुल मजबूती के साथ ये चिपक गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करना है, इस कनेक्टर के साथ में ना हम एक एलईडी लगाएंगे रेड रंग की, ताकि जब हम इसको चार्ज लगाएं तो हमें पता चल जाए कि भाई ये चार्जिंग हो रही है कि नहीं हो रही। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे मेरे पास ये डेढ़ वोल्टेज की एक एलईडी है और ये एलईडी खराब ना हो तो इसके साथ में हम एक रेजिस्टेंस यूज करेंगे। अब इस एलईडी के अंदर क्या होता है कि इस एलईडी को अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर एक लेग आपको छोटी दिखाई देगी, एक बड़ी दिखाई देगी। तो बड़ी वाली लेग हमारी प्लस की है, छोटी वाली लेग हमारी माइनस की है। और इस रेजिस्टेंस के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है, तो आप किसी भी साइड से इसको लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, किसी एक एलईडी की लेग पे इस रेजिस्टेंस को लगा लेता हूँ। ये आपकी मर्जी है, चाहे आप प्लस वाले पे जोड़ो या फिर माइनस वाले पे जोड़ो। तो मैं इस तरीके से एलईडी को लगाने के बाद यहाँ पे इसको सोल्ड कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ।
तो ये देखिए इस तरीके से मैंने एलईडी की प्लस वाली लेग पे इस रेजिस्टेंस को जोड़ा है। अब हमें क्या करना है, इस एलईडी को भी यहाँ पे चिपका देना है फेविक्विक से। और उसके बाद ये जो हमारा पिन है इसके अंदर देखिए ये जो ऊपर वाले पॉइंट है ये हमारा माइनस का है और ये हमारा प्लस का पिन है। तो यहाँ पे हमें उसी हिसाब से इसकी वायर को भी जोड़ देना है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले इसको फेविक्विक से चिपका लेता हूँ और उसके बाद फिर इसके कनेक्शन भी इसके अंदर कर देता हूँ। तो मैं फटाफट ये काम कर लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एलईडी के भी कनेक्शन कर दिए हैं। थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूंगा। इस तरीके से मैंने यहाँ पे जोड़ा है। देखिए ये वाली जो लेग है ये एलईडी के माइनस वाली लेग है, तो इसको मैंने माइनस के साथ में कनेक्ट करा है। और ये वाली जो लेग है जिसके अंदर रेजिस्टेंस लगा है इसको मैंने प्लस के साथ में कनेक्ट करा है। तो इस तरीके से एलईडी के हमारे कनेक्शन हो चुके हैं। अब उसके बाद यहाँ पे हमें डायोड लगाना है। देखिए ये हमारा जो डायोड है और ये हमारा I N चार हज़ार सात नंबर का डायोड है। तो इसके अंदर क्या होता है कि एक साइड हमारी सिल्वर पट्टी है और एक साइड हमारी ब्लैक साइड है। तो जो सिल्वर वाली साइड होती है ये हमारे डायोड की माइनस साइड होती है और जो साइड होती है ये हमारे डायोड की प्लस वाली साइड होती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस डायोड को लगाना है। तो इस डायोड को आप प्लस माइनस कहीं पे भी लगा सकते हो। अगर आप इसको प्लस वाली लेग में लगाओगे तो इसको हमें ब्लैक साइड से लगाना है, इस साइड से लगाएंगे। और अगर आप इसे माइनस वाली लेग पे लगाओगे तो इसको हम सिल्वर वाली साइड से लगाएंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से हम लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इसको माइनस वाली लेग पे लगा रहा हूँ तो ये सिल्वर पट्टी हमारी इस साइड में रहेगी और ये वाली जो अगली लेग है ये हमारे डायोड के माइनस वाले पॉइंट पे इस तरीके से सोल्ड हो जाएगी। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको भी सोल्ड कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने डायोड को भी लगा लिया है और आप देख सकते हो कि जो सिल्वर वाली पट्टी है हमारे इस वाले पॉइंट पे है और ये जो डायोड का ब्लैक साइड है ये हमारे आ रहा है बैटरी के माइनस वाली लेग पे। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने कनेक्शन कर लिए। बस इतना छोटा सा ही सर्किट आपको बनाने की जरूरत है। तो यहाँ पे ये हमारा पूरा सर्किट बन के कंप्लीट हो गया है। एक बार हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक बार चार्जिंग लगा के देख भी लेते हैं कि यहाँ पे ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इस तरीके से हम देख लेते हैं, पहले इसको हम चेक कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम पूरा फाइनल करेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको लगाएंगे। ये देखिए इसको मैं लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि रेड रंग की हमारी एलईडी जल रही है। तो इस तरीके से इतना सर्किट हमारा बन के कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, दो वायर लेनी है। तो यहाँ पे मैं दो वायर ले रहा हूँ और इसको प्लस माइनस देख के यहाँ पे जोड़ देता हूँ फटाफट। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लस माइनस की वायर को जोड़ लिया है बैटरी के अंदर। अब हमें क्या करना है, इसका कनेक्शन इस कार्ड के अंदर करना है। और यहाँ पे देखिए कहाँ पे हम करेंगे, जहाँ पे फाइव वी लिखा हुआ है, क्योंकि यहीं पे हमारी वायर ये जुड़ेगी। अब इसके अंदर आपको ध्यान क्या रखना है कि भाई प्लस माइनस देख के यहाँ पे बैटरी की वायर को लगाना है आपको। अगर आपने गलती से भी उल्टा लगा दिया तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इसकी इसके अंदर कुछ भी नहीं है, बस मेन आईसी होती है। अगर आईसी खराब तो सब खराब। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फटाफट वायर को जोड़ लेता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लस माइनस वाली वायर जोड़ ली है और यहाँ पे भैया हमारे इस सर्किट के पूरे कनेक्शन हो चुके हैं। अब बात आती है इसको चेक करने की, भाई ये काम करेगा कि नहीं करेगा। तो यहाँ पे देखिए इसके साथ में ये जो रिमोट है इससे हम इसको ऑन करेंगे तो इसका ये पावर बटन है, तो इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ये हमारा ऑन हो चुका है। और उसके बाद ये जो मोड बटन है इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए मोड बटन से हमारा और आप देख सकते हो कि बहुत तेज इसके अंदर आवाज़ है। आवाज़ आपने सुनी कि बहुत तेज आवाज़ इसके अंदर आ रही है इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए इसके मोड बटन को इस तरीके से दबाने पे ये बिल्कुल अच्छे तरीके से इसके मोड वगैरह बटन बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। अभी क्या है कि भाई मेरे पास कोई अलग से मोबाइल नहीं है और ना ही मेरे पास कोई ऐसा मेमोरी कार्ड पड़ा है जिसके अंदर मैं गाने वगैरह प्ले करके दिखाऊं। और दूसरा कि इसके अंदर भाई नॉन कॉपीराइट सॉन्ग ही चलाने पड़ेंगे, नहीं तो हमारे चैनल पे प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस तरीके से आपको आइडिया लग गया होगा इसकी आवाज़ से ही कि बहुत तेज इसके अंदर शोर शराबा हो रहा है जब हम इसको एफएम मोड पे लेके आते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से ये काम कर रहा है। तो इस तरीके से अगर आपके पास भी कोई इस टाइप का कार्ड हो तो आप इस तरीके से कनेक्शन कर सकते हो। सब कुछ मैंने डिटेल में आपको बता दिया है कि कौन कौन सी हम चीजें यूज कर रहे हैं। और जो काफी सारे लोग पूछ रहे थे कि बैटरी को किस तरीके से चार्ज करना है, तो इस तरीके से आप छोटा सा बैटरी के अंदर चार्जिंग सर्किट बना के अपनी बैटरी को चार्ज कर सकते हो। बस ध्यान क्या रखना है कि आपको चार वोल्टेज से लेकर पांच वोल्टेज तक की बैटरी यूज करनी है और बैटरी नहीं है तो आप इसे कटे हुए चार्जर से भी यूज कर सकते हो। तो इस तरीके से ये हमारा सर्किट कंप्लीट हो चुका है। और फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।